ऑल राइट दोस्तों, इंडिया में पोको का नया स्मार्टफोन Poco X6 Pro ये बहुत ही जल्दी लॉन्च होने जा रहा है विद इन 10 डेज और इन अ वीक। ये स्मार्टफोन चाइना के अंदर लॉन्च किया गया है Redmi K70e के नाम से, और ये स्मार्टफोन भाई पच्चीस हजार रुपए के आसपास में आपको बढ़िया स्पेक्स प्रोवाइड करता है। चाहे हम बात करते हैं ना build quality, display, performance, camera, display दोस्तों यहां पर काफी क्रेजी है। तो चलिए बात करते हैं Poco x6 Pro के बारे में सारी जानकारी। जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है दीपक और आपका स्वागत है Android Guruji में। अगर आप चैनल पर नए हैं, unboxing, review, compare, give away के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन कॉल पर सेट कीजिए ताकि आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। चलिए दोस्तों बात करते हैं स्मार्टफोन की बिल्ड क्वालिटी, लुकिंग। दोस्तों ये स्मार्टफोन लुकिंग के अंदर काफी अलग सा है। पोको का स्मार्टफोन वैसे तो आते हैं सिमिलर, लेकिन ये स्मार्टफोन दोस्तों लुकिंग के अंदर आपको ना एक डिफरेंट लुक प्रोवाइड करता है। अगर हम बात करते हैं यहां पर कि भाई वजन वगैरह कितना होगा, 198 ग्राम का है, 8.05 mm ये थिन है, प्लास्टिक का बैक, प्लास्टिक का फ्रेम। जी हां दोस्तों, यहां पर आपको ग्लास बैक या फिर एल्यूमिनियम फ्रेम प्रोवाइड नहीं किया गया है। लेकिन यहां पर कुछ अच्छी बातें भी है, जैसे कि यहां पर आपको आईआर ब्लास्टर मिल जाएगा, डुअल स्टीरियो स्पीकर्स मिल जाएंगे, इन डिस्प्ले एफपीएस मिल जाएगा और IP57 की रेटिंग आने के भी यहां पर चांसेस है। तो मान के चलो यार ये स्मार्टफोन बिल्ड क्वालिटी के अंदर दोस्तों काफी क्रेजी होने वाला है। वैसे तो यार देखो ग्लास बैक का या फिर प्लास्टिक का कुछ खास फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि हमें प्रोटेक्शन के लिए कवर लगाना होता है। लेकिन जो जानकारी मेरे पास में आई है दोस्तों वो मैंने आपके साथ में यहां पर शेयर कर दी है। तो बिल्ड क्वालिटी के अंदर ये स्मार्टफोन प्राइस के हिसाब से काफी ओके ओके है। चलिए दोस्तों बात करते हैं स्मार्टफोन की डिस्प्ले के बारे में। और डिस्प्ले दोस्तों यहां पर काफी ज्यादा क्रेजी है। 6.67 इंच की 1.5 के एमोलेड 120 हर्ट्ज के साथ में 1920 हर्ट्ज की PWM dimming, 1800 nits की ब्राइटनेस पीक, 240 हर्ट्ज की टच सैंपलिंग रेट। यहां पर आपको मिलती है प्रोटेक्शन गोरिल्ला ग्लास 5 की, HDR 10 plus, Widevine L1। तो मान के चलो यार सेंटर पंच होल के साथ में। तो ये डिस्प्ले दोस्तों अगर हम बात करते हैं ना आपका मीडिया वॉचिंग, कंटेंट वॉचिंग दोस्तों काफी क्रेजी तरीके से करवाने वाली है। पच्चीस हजार के नीचे one of the best display, that for sure. चलिए दोस्तों बात करते हैं स्मार्टफोन की स्पेक्स की। एक नया एसओसी है यार, MediaTek Dimensity 8300 ultra. अभी पता है नए नाम आ रहे हैं अल्ट्रा के नाम से। ये स्मार्टफोन कंटेन करेगा छह जीबी और आठ जीबी के वेरिएंट्स, 5x RAM, UFS 4.0 के साथ में। यानी कि भाई अगर आप करते हैं ना read and write, data transfer आपका यहां पर काफी तेजी से हो जाएगा। देखो यार पोको का स्मार्टफोन है, रेडमी का रीब्रांड होगा, तो मान के चलिए यहां पर आपको प्री इंस्टॉल्ड ऐप, ब्लॉटवेयर आपको यहां पर भर भर के दिए जाएंगे। होपफुली आप इन्हें अनइंस्टॉल कर सकते हैं। अगर हम बात करते हैं गेमिंग की, तो भाई 60 FPS की गेमिंग आप यहां पर कर पाएंगे, जो कि हमने देखा है चाइना वाले वेरिएंट्स के अंदर, वहां पर आप 60 फ्रेम पर सेकंड की जो गेमिंग है उसे बहुत अच्छे तरीके से कर पा रहे हैं। लेकिन दोस्तों मान के चलो यार कि इसकी हमें करनी पड़ेगी रियल लाइफ टेस्टिंग, उसके लिए बने रहिए दोस्तों। अगर आप नए हैं सब्सक्राइब कीजिए ताकि वीडियो आते ही आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। चलिए दोस्तों बात करते हैं स्मार्टफोन के कैमरा की। और ये स्मार्टफोन यार काफी बेसिक सा है, 64 मेगापिक्सल्स का ओमनी विजन का सेंसर आएगा यहां पर, OIS यहां पर आपको देखने को नहीं मिलेगा।
आठ मेगापिक्सल्स का अल्ट्रा वाइड, दो मेगापिक्सल्स का macro, the useless sensor, 16 megapixels का selfie camera, rear camera 4K 30 FPS, front camera FHD 60 frame per second. अब यार कैमरा की क्वालिटी कैसी है, है ना, यहां पर शॉट्स वगैरह कैसे काम करते हैं, लैग वगैरह कितना करता है कैमरा, ये दोस्तों सारी जानकारी हमें देखनी पड़ेगी रियल लाइफ टेस्टिंग में, क्योंकि चाइना और इंडिया के अंदर आपको जो कैमरा है ना दोस्तों उसे काफी हद तक ऑप्टिमाइज अलग किया जाता है। तो मेक श्योर आप अनबॉक्सिंग के लिए, रिव्यू के लिए, गेमिंग टेस्टिंग के लिए, कैमरा टेस्टिंग, कैमरा कंपेयर के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि हमारे चैनल पर दोस्तों आपको हर तरह की वीडियो लॉन्च होते ही देखने को मिल जाएगी डे बाय डे। तो make sure subscribe with bell icon ताकि वीडियो आते ही आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। ये स्मार्टफोन कंटेन करेगा 5500 एमएएच की एक बड़ी बैटरी, 90 वाट का चार्जर आपको इन the box मिल जाएगा। अगर हम बात करते हैं प्राइस की, लगभग पच्चीस हजार रुपए, 25 या फिर 30 के अंदर ये वेरी करेगा दोस्तों। तो मेरे हिसाब से यार Poco x6 Pro अपनी प्राइस सेगमेंट के अंदर भाई काफी तगड़ा काम करके आएगा। बिल्ड क्वालिटी मुझे यहां पर थोड़ी ओके ओके लगी यार, लेकिन इसकी जो डिस्प्ले है, परफॉर्मेंस है, कैमरा है, बैटरी है दोस्तों, यहां पर प्राइस को आना एकदम जस्टिफाई करती है, that for sure. बाकी दोस्तों देखते हैं यहां पर कि स्मार्टफोन इंडिया में कब तक आएगा, आपको स्मार्टफोन कैसा लगा, आप इसका इंतजार कर रहे हैं क्या? अगर आपके मन में कोई कंफ्यूजन है स्मार्टफोन के बारे में, कोई और स्मार्टफोन के बारे में, है ना, कोई भी स्मार्टफोन आपको अच्छा लग रहा है अंडर 10,000, 20,000, 30,000, आप मुझे कॉमेंट करके पूछ सकते हैं, आपको दोस्तों वहां पे रिप्लाई जरूर से मिल जाएगा। ठीक है भाई, वीडियो को लाइक कीजिए, नए हैं सब्सक्राइब कीजिए। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। कीप वॉचिंग, कीप शेयरिंग, जय हिंद।